साल का पहला चंद्रग्रहन 25 मार्च सोमवार को लगने जा रहा है। इस चंद्रग्रहन पर होली का सयोग भी बनने जा रहा है। हाला कि ये चंद्रग्रहन का प्रभाव भारत में नहीं पढ़ने वाला है। क्योंकि ये भारत में द्रिश्य नहीं होगा। ग्रहन का सूतक काल भी मानने नहीं रहने वाला है. वैसे आपको बता दे कि हिंदू धर्म के अनुसार चंद्रा ग्रहन को अश्चुब काल माना जाता है. चंद्रा ग्रहन शुरू होने से 9 गंटे पहले सूतक लग जाता है. इसके साथ ही कुछ नियम लागू हो जाते हैं इन नियमों का पालन सूर्तक लगने से लेकर चंद्रग्रहन समाप्थ होने तक किया जाता है चंद्रग्रहन समाप्थ होने के बाद भी कुछ काम करने के बारे में शास्त्रों में बताया गया है देवगर के जोतिश आचारे से जानते हैं सूतक काल से लेकर ग्रहन समाप्थ होने के बाद क्या करना चाहिए? इस बार 25 मार्च को भूली के दिन यानि फालगुन पुर्णिमा को शंद्र ग्रहन लगने जा रहा है जिसका प्रभाव भारत पर तो नहीं पड़ेगा लेकिन ग्रहन है इसलिए उस ग्रहन को मानना अतियावस्यक है तो ग्रहन के बाद जैसे ही ग्रहन का मुख्च हो जाए सबसे सरप्रथम गंगाजल से सनान करें या हो सके तो गंगा में सनान करें तो गंगाजल अपने दे पर छिड़क लें और पूजा के घर में जहां आप पूजा रोज करते हैं नित्याप के घर में पूजा का रूम है वहाँ भी गंगाजल का छिड़काओ करें इसके उपर जितना हो सके देभी देवताओं को तो गंगाजल से सब को सनान करा देए और घर में पोछभय जो लगेगा उसमें थोड़ा सा नमक डाल देए पानी में और नमक डाल करके घर का पूछा लगाएं असनान निस्चित करें और असनान करने के बाद आप सफेद वस्तर का अवस्यदान करें साथ में गूर और घीव गूर घीव को मिलाकर जरुरत मंद को अवस्यदान करें इससे आपके घर की नकारात्म पुर्जा ग्रहन का जो नकारात्म प्रभाव पड़ा वह समाप्त हो जाएगा और जब ग्रहन काल में जो भोजन बना हुआ है उसमें तुनसी का पत्ता अवस्यदाल करके रखें तभी उसका उप्रियों हो सकता है जदी आपके कीचन में भोजन बना हुआ है तो भोजन में आप ग्रहन के पुर्व आप तुनसी का पत्ता डाल दें बाद में उस भोजन का अप्रियों कर सकते है लोकल 18 देवघर से परमजीत सिंग की रिपोर्ट